इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Dazit 5 मिलीग्राम टैबलेट एंटीहिस्टामाइन नामक दवाओं के समूह के अंतर्गत आता है। इसका उपयोग विभिन्न एलर्जी स्थितियों के उपचार में किया जाता है। यह खुजली, सूजन और रैशेज जैसे लक्षणों से राहत दिलाता है। Dazit 5 मिलीग्राम टैबलेट को खाने के साथ या बिना खाए लिया जा सकता है। आप इसे किस लिए ले रहे हैं, इसके आधार पर खुराक भिन्न हो सकती है। इसे लें क्योंकि यह आपके डॉक्टर द्वारा निर्धारित किया गया है। आपको इस दवा की आवश्यकता केवल उन दिनों में हो सकती है जब आपके लक्षण हों, या लक्षणों को होने से रोकने के लिए आपको इसे हर दिन लेने की आवश्यकता हो सकती है। यदि आप सलाह से पहले इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं। यह दवा आमतौर पर बहुत सुरक्षित होती है। दवा लेने के बाद आपको चक्कर और नींद आने का अनुभव हो सकता है। ये आमतौर पर हल्के होते हैं और कुछ दिनों के बाद चले जाते हैं क्योंकि आपका शरीर समायोजित हो जाता है। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि वे बने रहते हैं या आपकी चिंता करते हैं। इसे लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको अपने लीवर या किडनी या अपने दिल की कोई समस्या है, क्योंकि एंटीहिस्टामाइन आपके दिल की धड़कन को तेज कर सकते हैं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। शराब पीने से बचें क्योंकि इससे इस दवा के साथ अत्यधिक उनींदापन हो सकता है। यह आमतौर पर आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को कम नहीं करता है, लेकिन अगर आपको नींद या चक्कर आ रहा है तो आपको गाड़ी नहीं चलानी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।